नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आरआरसी ग्रुप डी का क्या कट ऑफ हो सकता है, पर सीट कितनी कंपटीशन है और टॉप नाइन जोन जो है जहां कंपटीशन सबसे ज़्यादा है। तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, काफ़ी चीज़ें मैं इंपॉर्टेंट आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो बढ़ने से पहले मैं आपको बताने वाला हूं कि आज 27 फरवरी है और शाम के पाँच बजे दोस्तों railwayexam का जो है महा स्कॉलरशिप टेस्ट है, जिसमें 2000 श्योर गिफ्ट मिलने वाले हैं। दोस्तों ये ऐसा नहीं है एग्ज़ाम कि आप इसमें क्या है कि लकी ड्रॉ के द्वारा दिया जाएगा, दस हज़ार लोग को सेलेक्ट किया जाएगा, उसमें जो है लकी ड्रॉ दो हज़ार लोग को लिया जाएगा और उसमें क्या है कि कोई लैपटॉप भी जीत सकता है, मोबाइल फ़ोन जीत सकता है और कम से कम तीन सौ लोग हज़ार अमेजोन वाउचर हज़ार रुपीज़ का जीत सकते हैं। तो दोस्तों शाम के पाँच बजे तैयार रहिएगा इस एग्ज़ाम महा एग्ज़ाम देने के लिए। एसएससी बैंक का एग्ज़ाम ऑलरेडी हो चुका है। नौ शाम के पाँच बजे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ आप टेस्ट को ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसमें आपको क्या करना है। इसमें आपको दोस्तों कोड यूज करना है, जो कि कोड जो होता है वो होता है AS2022। ये कोड यूज करना है और आपको फ्री में टेस्ट इन देना है और साथ में आपको प्राइजेज जीतने हैं। यहाँ आपको कोई कोर्स नहीं खरीदना, केवल आपको प्राइज जीतना है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ कि आपका आरआरसी ग्रुप डी जो है वो पर शिफ्ट क्या कंपटीशन होने वाला है और आपका क्या कट ऑफ होने वाला है। तो दोस्तों इसमें जो सबसे ज़्यादा कंपटीशन है वो है इलाहाबाद में। इलाहाबाद में आप देख सकते हैं लगभग नौ लाख लोगों ने फॉर्म फिल किया है। वैकेंसी जो है लगभग चार हज़ार सात सौ तीस है और इसमें पर शिफ्ट कंपटीशन वन नाइन्टी टू है। दूसरा जो हम देखते हैं जयपुर देखते हैं, इसमें नौ लाख लोगों ने फॉर्म फिल किया है, वैकेंसी जो है आपकी लगभग पाँच हज़ार है और पर सीट कंपटीशन वन एट्टी थ्री है। ठीक है, तीसरा है बिलासपुर, इसमें दो lakh eighty two lakh eighty three thousand लोगों ने फॉर्म फिल किया है, one thousand six hundred sixty four सीटें हैं और एक सौ सत्तर पर सीट कंपटीशन है। अगला हाजीपुर है, जिसमें लगभग साढ़े पाँच लाख फॉर्म फिल किए हैं, लगभग साढ़े तीन हज़ार वैकेंसियाँ हैं, एक सौ इकसठ पर सीट कंपटीशन है। अगला हम देखते हैं गोरखपुर, फिर देखते हैं दिल्ली, फिर देखते हैं जबलपुर। तो आप देख सकते हैं कि ये नाइन जोन ऐसे हैं जहां आपका पर सीट कंपटीशन इतना है। ठीक है, तो अगर आपने इन नाइन जोन में फॉर्म फिल्ड किया है और आप जनरल कैटेगरी से हैं, ध्यान रखिए अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आप कम से कम पचहत्तर प्लस स्कोर करने की कोशिश करें। हाल ही में आपने NTPC का एग्ज़ाम देखा होगा, रिजल्ट देखा होगा, कितना हाई कट ऑफ गया है। तो ये मान के चलिए कि आप आरआरसी ग्रुप डी के भी उसी हिसाब से आपको तैयारी करना है। हालाँकि NTPC में जो कट ऑफ गया है उससे कम जाएगा, क्योंकि यहाँ एक लाख सीटें हैं, यहाँ सीट जो है वो एक लाख हैं, ठीक है। और NTPC में कितनी सीटें थी, वहाँ तीस हज़ार थी सीटें, पैंतीस हज़ार के आसपास सीटें हैं, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, सीटें लगभग तीन गुना है, लेकिन कंपटीशन आपका रहेगा, कट ऑफ हाई जाएगा। जनरल वाले कम से कम इन जोन नौ जोन में है तो कम से कम पचहत्तर लाने की कोशिश करें, और अगर आप ओबीसी से हैं तो सत्तर लाने की कोशिश करें। मतलब इतना आपको स्कोर करना है जो आप तैयारी कर रहे हैं, जो आप अदर अदर लोगों का टेस्ट लगा रहे हैं, तो इतना आपको मान के चलना है कि इतना पैंसठ आप एससी का करके आइए और साठ जो है वो एसटी का, मतलब कि आपको पचहत्तर, सत्तर, पैंसठ, साठ, ठीक है, ये जनरल का हो गया, ओबीसी, एससी, एसटी, इतना आपको इतनी तैयारी करनी है कि आपको इतना स्कोर करना है। इसके अलावा भी जोन जो, जो जोन है उनके लिए मैं कहूँगा कि आप पचहत्तर प्लस करने की कोशिश करें, क्योंकि क्योंकि कंपटीशन डेली डेली बढ़ रहा है। आपने देखा होगा तीन साल आपके फॉर्म तीन साल 2019 में वैकेंसी आई है, 2019 में वैकेंसी आई है, तीन साल में ऐसे कितने लोग हैं जो लगातार तैयारी कर रहे हैं, लगातार कंपटीशन दे रहे हैं। कई तो बुक उन्होंने लगा दिए होंगे, कई तो उन्होंने कितना चीज़ किया होगा। तो इस बात को ध्यान रखना कि कंपटीशन दोस्तों ये तीन साल चार साल हो गए इस फॉर्म को निकले हुए, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, लोग अच्छा अच्छा स्कोर कर रहे हैं। आपको भी अभी भी बहुत टाइम है जिसमें आप अच्छा और स्कोर कर सकते हैं। तो पचहत्तर आप लाने की कोशिश करें। और मैंने आपको पर सीट कंपटीशन बता दिया है, कौन से ज़्यादा नौ ऐसे जोन है जो सबसे ज़्यादा टफ हैं, जो अकॉर्डिंग टू पर सीट कंपटीशन है, ठीक है। तो ये चीज़ें मैं आपको बताया हूँ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप चाहते हैं कि मैं और जोनों का भी इसी तरह बताऊं, जो सबसे लोएस्ट जोन है जिनका कट ऑफ कम जाएगा अकॉर्डिंग टू दिस पर सीट कंपटीशन, तो वो भी मैं वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। तो अगर आप चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट में करें कि यस हमको अदर जोन का भी इंफॉर्मेशन जानना है, तो वो भी मैं आपको लेकर आऊँगा। धन्यवाद।